सिया राम, वंदे मातरम, हर हर महादेव। उम्मीद करता हूँ मित्रों सभी लोग स्वस्थ होंगे, बेहतर होंगे, आयुर्वेद के साथ चल रहे होंगे। नेचुरोपैथी मतलब जो हमारी प्रकृति विज्ञान है, हमारा जीवन है, जीवन के साथ जो है अपने कार्य को बेहतर कर रहे होंगे और ऊर्जान्वित होकर के अपने लक्ष्य की प्राप्ति की ओर अग्रसर होंगे। आज हम आपको एक ऐसा चमत्कारी प्रयोग बताने जा रहे हैं कि जिसको दस्त होती हो, कैसी भी दस्त हो, किसी भी कारण से दस्त हो रही हो, चाहे वो हैजा हो जाए, कुछ भी हो जाए, अगर दस्त बहुत ज़्यादा हो रही है तो आपको घर पे ही बैठे कैसे संपूर्ण चीज़ों का निदान मिल जाएगा। आपको करना क्या है कि आप जायफल का चूर्ण लीजिए, एक ग्राम चूर्ण आप शहद में मिला करके या दही में मिलाइए। सबसे अच्छा उपाय इसका दही में होगा योग। आप एक ग्राम जायफल के चूर्ण को दही में मिला करके आप सुबह दोपहर शाम, सुबह शाम ही आप देंगे तो दस्त लगभग बंद हो जाएगी। लेकिन अगर सुबह दोपहर शाम देते हैं तो यकीन मानिए कि दस्त किसी प्रकार की हो रही हो एकदम बंद हो जाएगी और सहज रूप से आराम हो जाएगा। अगर ये भी आपके पास जायफल नहीं उपलब्ध है तो क्या करिए कि जो आम है ना, आम हम खाते हैं, कहा ही गया ना, आम के आम गुठलियों के दाम, तो आम को लीजिए। आम को तो खाने के बाद जो उसका बी, बीज बच जाता है तो उसको फोड़ने के बाद उसके अंदर की उसकी गिरी निकलती है, मीगी बोलते हैं उसको। उसको लेकर के आप चंदन की भांति घिस करके उसको जल पे आ, किसी पत्थर पे जल डाल करके घिस लें और चंदन की तरह नाभि पे लेप लगाइए। जैसे ही आप लेप लगाएंगे, जैसे किसी ने गांठ बांध दी हो, तो आपको तुरंत के तुरंत दस्त से आराम मिल जाता है। आयुर्वेद में भी दवाएं हैं, आप चित्रक आता है, चित्रक, या आप जो है कुटकी आती है, कुटकी, कुटज घनवटी भी आती है। कुटज और कुटकी का काम ही है कि कैसा भी अतिसार हो, दस्त हो, या बार बार जिसको टॉयलेट जाने की आवश्यकता पड़ती हो, पेट बराबर साफ ना रहे, उस कंडीशन में तो ये विरेचन का काम तो नहीं, लेकिन यह है कि जो बार बार आपको मल त्याग के लिए जाना पड़ रहा है उसमें नियंत्रण जरूर कर देगी ये, और अगर दस्त हो रहा है तो आपको तत्काल लाभ पहुंचाएगी। ये कुटजारिष्ट के नाम से भी आती है औषधि, आप इसको 10-10 एम एल सुबह शाम ले सकते हैं थोड़े से पानी में, और चाहे इसकी कुटज घनवटी आती है उसको भी दो-दो गोली आप ले सकते हैं। नहीं तो सबसे साधारण उपाय यही है कि आम की जो गिरी है उसको आसानी से नाभि पे लेप करें चंदन बना के, या जायफल जो है, जायफल एक एक ग्राम चूर्ण शहद दही में मिला करके सुबह शाम खिला दें। जो भी साधन आपके पास उपलब्ध हो आप उसका उपयोग करें, संपूर्ण रूप से आपको रिजल्ट मिलेगा। ये चमत्कार आयुर्वेद और नेचुरोपैथी में ही है। इनके करीब रहें, प्रकृति से जुड़ें, बड़ी से बड़ी बीमारियां हमारे प्रकृति के साथ जुड़ने में ठीक हो जाती हैं।
इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएँ ताकि लोग लाभान्वित हो सकें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। जय सिया राम, वंदे मातरम, हर हर महादेव।